दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे चैनल में। आज मैं आपको बताने जा रही हूँ कि कैसे आप अपने पैर पर नाम लिखकर कर सकते हैं किसी को भी अपना दीवाना। जी हाँ, एक ऐसा वशीकरण जो आज हम आपको बताएंगे जिसमें आप किसी भी व्यक्ति को, आपका प्रेमी हो या प्रेमिका हो, पुराना प्रेमी हो या आपका रूठा हुआ प्यार हो, आप उसे वापस अपने जीवन में ला सकते हैं। वो भी सिर्फ आपको करना होगा कि उसका नाम अपने पैरों पर लिखना होगा और वो आपके जीवन में फिर से आ जाएगा। तो आज मैं आपको बता रही हूँ यही उपाय। इसके लिए आप मेरे वीडियो को ध्यान से देखिए कि कैसे आप अपने पैरों पर उसका नाम लिखकर उसे कर सकते हैं अपना दीवाना। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, आपको एक मंत्र बोलना होगा। मंत्र है बहुत ही आसान, मंत्र है त्रीम त्रीम त्रीम। इस मंत्र का उच्चारण करना है आपको 108 बार, यानी कि आपको त्रीम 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 ऐसे करते हुए 108 बार बोलना है। और सबसे पहले आपको अपने पैर पर, अपने पैर पर नाम लिखना होगा। पैर के कौन से हिस्से पर लिखना है वो मैं आपको बता देती हूँ। आपको इस तरफ जो पैर होता है इस तरफ आपको उसका नाम लिखना है। जो भी आपके प्रेमी का नाम है या आपकी प्रेमिका का नाम है, आप उसे अपने पैर में इस तरफ लिख सकते हैं। और उसके बाद आप देखेंगे कि कुछ ही दिनों में, मात्र कुछ ही दिनों के अंदर अंदर आपके जो प्रेमी हैं वो आपके जीवन में वापस आ जाएंगे, आपकी समस्या हल हो जाएगी। और इसे करने का सही तरीका ये है कि आप इस उपाय को कीजिए शुक्रवार के दिन। शुक्रवार के दिन जब आप इस उपाय को करेंगे तो मात्र दो दिन के अंदर अंदर आपको इस उपाय का फल मिलेगा, यानी कि सोमवार तक आपकी प्रेमिका आपके जीवन में वापस आ जाएगी। बस आपको अपने पैर में लिखना है उनका नाम। पेन की सहायता से आप ये कर सकते हैं। आपको सबसे पहले बस त्रीम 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 बोलते हुए 108 बार मंत्र को सिद्ध कर लेना है। उसके बाद आपको अपनी प्रेमिका का नाम अपने पैरों में लिखना है। मान लीजिए कि आपके, मैं यहाँ पर आपको बताती हूँ कि किस तरह से आपको करना है। तो आपको अपने पैर पर लिखना है उनका नाम और इस तरह से आप पेन की सहायता से उनका नाम लिख सकते हैं, इंग्लिश या हिंदी में, जैसे भी आप चाहें, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता है। तो अब मैं यहाँ पर लिख रही हूँ नाम। अब आपको इसी तरह से आपको भी अपने पैर में लिखना होगा। तो जैसा कि आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पर मोहित लिखा है। आप भी अपने प्रेमी का या प्रेमिका का नाम लिखिए और उन्हें अपने जीवन में आप वापस ला सकते हैं।
इस तरह से करने का बस एक ही उपाय होता है दोस्तों कि आपके प्रेमी अगर आपसे रूठ गए हैं या फिर कोई समस्या हो गई है, उन्हें आपसे कोई शिकायत है, तो वो शिकायत तुरंत दूर हो जाती है। गलतफहमी को दूर करने के लिए ये मंत्र सबसे ज्यादा कारगर है, तुरंत असर करता है और आपके जीवन में आ रही समस्याओं को भी दूर करने में मदद करता है। तो आप भी इस तरह से नाम लिखकर वशीकरण कर सकते हैं। अगर आपका कोई सवाल है तो आप हमारे नंबर पे कॉल लगाइए, हम आपकी समस्याओं का, आपके सवालों का जवाब जरूर देंगे। आज का वीडियो देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों। अगले वीडियो में फिर से मिलेंगे।